बच्चों, आज हम लोग मोर का चित्र बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले 10 सेंटीमीटर व्यास से आप एक वृत्त बना लीजिए और दिखाए गए विधि से इस तरह से आप लोग मोर की आकृति को दिखाएं। ये बहुत ही सरल तरीका है चित्र बनाने का और आपको पूरे इसी वृत्त के अंतर्गत पूरा मोर रहेगा। चोंच बनाने के बाद ऊपर इस तरह से कुछ पंख दिखा दीजिए। अब देखिए आपका पूरा वृत्त के अंदर ही है। अब यहाँ पे मोर का बड़ा सा पंख वृत्त के उस किनारे तक और इस बार यहाँ पर किनारे से स्पर्श करते हुए और यहाँ तक बना देते हैं। तो मोर आपका बन चुका है। मोर का पैर ही है जो है वो आपके वृत्त के बाहर जाएगा, बाकी पूरा चित्रण जो है वृत्त के अंतर्गत रहेगा। इसका आप उपयोग आप लोग आलेखन में बना सकते हैं, कहीं सुंदर सजावट में बना सकते हैं, बहुत सारा उपयोग कर सकते हैं। और मोर वैसे भी काफ़ी रंग बिरंगा सुंदर पक्षी होता है। और इस तरह से मोर पंख बनाइएगा जहाँ पे रेशे के माध्यम से उसको रंग करना है। यहाँ देखिए आपका ये मोर पंख कंप्लीट हो चुका है। वृत्त के बनाने के बाद उसको आप जो पेंसिल से बनी थी वृत्त उसको आप इरेज कर दीजिए, केवल आपका मोर दिखाई दे। फिर मोर का शरीर जो है नीले से करते हैं, ऊपर में येलो आकर और ऑरेंज का प्रयोग करते हैं। मोर पंख में नीला और चटक रंगों का प्रयोग करते हैं। पैर और चोंच बन चुकी है। पीला लगाने के बाद हल्का ऑरेंज का प्रयोग करते हैं। पंख काफ़ी चटक और सुंदर होते हैं। इतने पर आपके देखिए चित्र सुंदर लग रहा है मोर। इसको आप लोग आलेखन में भी प्रयोग कर सकते हैं, बहुत सारी जगहों पे इसका प्रयोग किया जा सकता है। काफ़ी सुंदर मोर पंखों का में रंगों का प्रयोग, चटक और चमकदार रंगों का प्रयोग करना है आपको। हरा, गाढ़ा हरा, हल्का सा नीला, इन सब के माध्यम से जिस तरह दिखाए गए विधि के आधार पे आप मोर पंख बना लीजिएगा। काफ़ी सुंदर मोर पंख दिख रहा है, बहुत ही सुंदर और आकर्षक। एक तरफ हरा का प्रयोग किए हैं जो आपको गाढ़ा का दिखेगा और दूसरी तरफ हल्का नीला लगाएंगे तो मोर पंख में ही डबल डबल शेड आ जाएंगे। देखिए अभी नीला लग रहा है, इससे आपका लाइट एंड डार्क दोनों का प्रयोग हो जाएगा। कंट्रास्ट चित्रण रंगों में बहुत आवश्यक है, विपरीत रंगों का प्रयोग करना। तो एक तरफ गाढ़े रंग का प्रयोग, दूसरी तरफ हल्के रंगों का प्रयोग। तो इसी तरह से आप लोग इसको चित्रण पूरा कर लीजिएगा। पोस्टर कलर से जब करिएगा तो पहले बैकग्राउंड को हल्के रंगों से करने के बाद इस तरह से गाढ़े रंगों का प्रयोग करेंगे, बहुत ही सुंदर और अच्छा चित्रण बनेगा। नीला से कहीं कहीं पंख में लगाते हैं जो आपका ये चटक और चमकदार प्रतीत होगा।
चित्र आपका बन चुका है, इसको बनाएं और कमेंट ज़रूर करें कैसा बना है।